अपने शो वाट दे हैं नव्या सीजन टू में अपनी फैमिली को लेकर कई तरह के रेविलेशन करने वाली अमिताब बच्चन की नाती नव्या जया और शृता के साथ और अगस्तिया के साथ इस शो में नज़र आई बात उन्होंने अभिशेक अमिताब से लेकर जया सबकी की सबाल उठा एश्वर्या राध्या को लेकर जब एक भी बात बच्चन परिवार की इन तीन लेडिस की तरफ से नहीं हुई नव्या ने एक बाफर से एश्वर्या राए बच्चन की बेटी को लेकर चरशाएं बटोरी है जी हाँ हमारे इस रिपोर्ट में आपको बता दे स्टार के इट्स को लेकर नव्या की राए सामने आई और इसकी भी गौर्जिस नव्या ने पॉड्कास्ट में जो प्यार ब राए मैंदा के साथ बुजनेस से जुड़ने का नव्या ने ऐश्वर्या के पॉड्कास्ट जूने के सवाल को स्किप किया था हाली में जिसे लेकर खब्रे आए कि बच्चन परिवार में फूट कहीं नकरी है खर इस तरह के सवाल हुए उनसे किया अड़ाइस दिला चाहेंगे तो अश्वार्या की बेटी को लेकर अनव्या ने कहा कि वो कभी भी आराध्या को किसी भी तरह की सलाह नहीं देती क्योंकि वो मुझसे ज्यादा समझदार है मुझसे ज्यादा इंटेलिजेंट है कहकर इश्वार्या की तारीफ इंडारिक्टली कह दी वही नव्या ने एक चीज़ और एड़ किया कि जेनरली अगर देखा जाए तो येंग विमिन्स आज की समय में जादा स्मार्टर वाइजर हो चुकी है और जादा जानकारियां उनके पास है और चीज़ों को लेकर अवेर भी है और वो दुनिया को चेंज करना चाहती है अच्छे के लिए नव्या को लगता अराध्या ऐसी ही है और उन्होंने कहा वो अराध्या को देखती है तो उन्हें ऐसा ही लगता है राध्या काफी जादा वाइजर है उनसे जादा आज के जमाने की वो लड़की है और वो दुनिया को बदलते हुए देखना चाहती है जितनी वो इंटेलिजन्ट है इस एज में मैं तो उनके हिसाब से अगर देखा जाए तो उनके आगे कुछ भी नहीं थी वैसे आपको बताना चाहेंगे नव्या ने इसके अलावा इंटर्व्यू में ये भी कहा कि अराध्या काफी ज्यादा ही टालेंटेड है और वो कुछ बहुत बढ़ा करने वाली है अपने जिंदगी में और वो काफी इंतजार करी है वो दिन देखने का जब अराध्या कुछ बढ़ा करेंगी नव्या ने का हा सुमूर दैन मी गिविंग अरेनी अडवाइस एंस्पिरेशन आई टेक अलॉट प्रॉम हर आई सी सो मच दशी इस गोई तो इन हर लाइफ और वो दिन देखने का इंदजार कर रही हो जब अराध्या अपनी लाइफ में कुछ बढ़ा अ अचीव करेंगी नेक्श नाइन लाइफ से जबते के रिपोर्ट